कल एक insurance एजेंट हमको अप्रोच किया और कुछ क्वेश्चन पूछ रहा था हमसे, जैसे क्या हम insurance कराए हैं। हम उसको सिंपल आंसर दिए नहीं। तो हमको बोलने लगा कि क्या हो अगर आपका डेथ हो जाता है तो आपका परिवार वाला का क्या होगा। एक बार से डेथ का भी बात किसी को भी बोलिएगा, किसी को भी, तो वो अपना insurance बेचने के लिए बोला था, लेकिन अगर किसी को भी अगर ये अज्यूम करेगा कि आपका डेथ हो जाएगा तो एक बार से वो सकपका जाएगा। मेरे साथ भी वैसा ही हुआ। हम उसको बोले हम insurance तो नहीं कराए, ना ही हम ये सब ये सब कुछ सोचे हैं। तो वो हमको कुछ प्लान बताने लगा, शायद वो एल का था, वो हम कुछ अमर जीवन आनंद करके कुछ प्लान था जो हमको बता रहा था। वो हमको लगभग बता था कि लगभग चौबीस सौ रुपये आपको पेमेंट करना पड़ेगा महीना एज अ प्रीमियम, आगे इक्कीस साल तक। आपका एज लगभग तीस के आसपास हो रहा, हमसे पूछा, नाम पूछा और कुछ कैलकुलेट किया फ़ोन में। इक्कीस साल तक चौबीस सौ रुपये पे करना पड़ेगा और जब इक्कीस साल पूरा होगा तो हमको लगभग ग्यारह लाख रुपया वो रिटर्न कर देगा। और इन फ्यूचर कभी भी, पूरे ज़िंदगी में कभी भी डेथ होने पे लगभग पाँच लाख रुपया को घर वाला को दिया जाएगा। यही वो प्लान था। सुन के एक बार से तो थोड़ा सा अच्छा लगा कि चलो पाँच लाख रुपया घर वाला को मिलेगा, लेकिन जब हम घर में बैठे प्रॉपर एनालाइज किए तब हम अगला दिन उसको फिर से अप्रोच किए और हम उससे सही तरीके का सही क्वेश्चन पूछे। ये वीडियो बनाने का मतलब ये नहीं है कि हम जो कुछ यहाँ बोल दिए या जो कुछ हम बता दिए आपको उसको रेप्लिकेट कर लेना है। ये वीडियो बनाने का बेसिक मतलब है कि आप अपना फाइनेंशियल एडवाइज़र या आपको जो insurance बेचने आ रहा है उससे आप सही क्वेश्चन पूछे बस। यह कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, क्योंकि अगर आप किसी भी चीज़ को ब्लाइंडली फॉलो कीजिएगा तो आपको पछताने के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। क्वेश्चन सही पूछिए, उससे आप सीखिए, वो बेहतर होगा। तो अगला दिन जब हम उसको अप्रोच किए तो सबसे पहले मेरा क्वेश्चन यही था कि क्या हमको जैसे वो बोला था कि आपका डेथ हो जाएगा तो हम उसको चिढ़ाने के लिए सेम लाइन रिपीट किए उसी को। हम बोले कि क्या हो अगर आपका डेथ हो जाता है और आपका परिवार वाला को पाँच लाख रुपए दे दे तो आपका परिवार वाला कितना दिन तक सस्टेन कर पाएगा। कुछ देर तो वो सोचा कि ये क्या बोल दिया हमको, हम इसको बेचने गए थे insurance, अब ये हम ही को आके कुछ कुछ बोलने लग रहा है कि तेरा ही डेथ हो जाएगा। तो तो वह कुछ देर सोचा, अब हम क्वेश्चन पूछे थे और insurance उसको बेचना था तो उसको आंसर करना ज़रूरी था। तो वो बोला कि मेरा परिवार का खर्चा लगभग पच्चीस हज़ार है, तो पच्चीस हज़ार के हिसाब से अगर देखा जाए तो लगभग बीस महीना तक मेरा परिवार ज़िंदा रह पाएगा, यही बोला हमको। तो हम बोले कि अगर पाँच लाख रुपए को फिक्स कर दिया जाए बैंक में तो लगभग तीस हज़ार रुपये के आसपास इंटरेस्ट मिल जाएगा छः परसेंट के हिसाब से, और जो पैसा है वो पाँच लाख तीस हज़ार एक साल में बढ़ेगा। और अगर आपका खर्चा पच्चीस हज़ार है तो एक ही महीना में पच्चीस हज़ार रुपये खर्चा हो जाएगा। फिर वो धीरे धीरे पैसा का वैल्यू कम होता जाएगा, आप पाँच लाख को ही खाते जाइएगा और मुश्किल से पच्चीस महीना तक चलेगा। तो वही बोलने लगा कि हाँ हाँ बीस से तो ज़्यादा ही चलेगा, क्योंकि जो पैसा है उसमें इंटरेस्ट भी मिलेगा। फिर हम उसको सिंपल क्वेश्चन पूछे कि बीस महीना के बाद क्या होगा, क्योंकि बीस महीना तक तो चलिए मान लेते हैं किसी भी आदमी का जो भी जिस स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में रह रहा है, कहने का मतलब कि जितना पैसा वो खाने में, रहने में या जिस तरीके का घर में रह रहा है, उसका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसको घटा पाना बहुत मुश्किल होता है। अगर एग्जाम्पल के लिए देखें तो अगर किसी का खर्च लगभग बारह से पंद्रह हज़ार रुपये महीना है तो अगर कुछ फाइनेंशियल कंडीशन घर में आ भी जाता है तो उसका जो लिविंग में खर्चा होगा वो लगभग दस हज़ार के आसपास नीचे किया जा सकता है। उससे नीचे करना मतलब वो एक्सट्रीम पॉवर्टी की तरफ जा रहा है। किसी भी इंसान को या किसी भी परिवार को उसी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में रहना है तो कम से कम उतना पैसा जितना वो खर्च करता था उसके आसपास का उसके पास मंथली आते रहना चाहिए, भले कोई रहे चाहे नहीं रहे। तो पाँच लाख के हिसाब से आपका परिवार वाला बीस महीना तक आराम से ज़िंदा रह लेगा, उसके बाद का कटोरा लेके भीख मांगेगा। खुद सोचिए, आप हमको जैसे बोल रहे थे, आप खुद अपने बारे में सोच के देखिए। तो उनका रिप्लाई था कि आप थोड़ा ज़्यादा का प्लान ले लीजिए। वो हमसे पूछे कि कितना तक का आपको insurance चाहिए कि आपका परिवार वाला आराम से जी ले। हम बोले कि पाँच लाख में तो एकदम नहीं होगा, कम से कम पचास लाख रुपया चाहिए। और हम उसको पचास लाख का कैलकुलेशन भी क्यों बोले वो हम बता देते हैं कि पचास लाख का अगर छः परसेंट अगर उसको हम बैंक एफडी कर देते हैं तो पचास लाख का छः परसेंट होगा एक साल में तीन लाख। पच्चीस हज़ार अगर महीना खर्च है तो तीन लाख एक साल को पूरा कर देगा। पच्चीस गुना बारह तीन लाख एग्जैक्ट पूरा। मतलब अगर पचास लाख रुपए को एफडी कर दे और लगभग पच्चीस हज़ार रुपये उससे कंटिन्यूस निकाले जाए तो एक साल तक कोई दिक्कत नहीं होगा और एक साल क्या पूरे ज़िंदगी तक कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो वो थोड़ा सा सोचा, फिर बोला कि ठीक है सर, आप चौबीस सौ रुपये नहीं चौबीस हज़ार का प्रीमियम का खरीद लीजिए। हम बोले कि चौबीस हज़ार रुपये का अगर हम खरीद लेंगे तो मेरा घर खर्चा कैसे चलेगा, क्योंकि मेरा कमाई उतना है नहीं कि हम चौबीस हज़ार का प्रीमियम का कोई insurance खरीदे। हम उसे फिर से पूछे कि इंडिया में कितना परिवार होगा जो लगभग पच्चीस हज़ार रुपये तक का insurance खरीदने का पावर रखता है। थोड़ा देर तो वो सोचा लेकिन कुछ बोला नहीं। हमें उसको बोले कि अगर जो परिवार वाला चौबीस पच्चीस हज़ार रुपये का insurance में पैसा रख रहा है उसका खर्च कम से कम चौबीस पच्चीस हज़ार के आसपास होगा या तीस हज़ार के आसपास होगा, मतलब टोटल कम से कम उसका कमाई पचास से साठ हज़ार होना चाहिए। प्लस अगर वो कुछ लग्जरी में खर्च कर रहा है तो कम से कम और जोड़ लीजिए तीस चालीस हज़ार रुपये। तो आप खुद सोचिए कि इंडिया में कितना परिवार है जो लगभग लाख रुपए तक का महीना कमाई करता है। वो बोला कि लगभग एक परसेंट के आसपास होगा। तो लगभग एक परसेंट आदमी ही अपना परिवार को सिक्योर्ड कर सकता है, बाकी निन्यानवे परसेंट आदमी क्या करेगा? हम उसी से क्वेश्चन पूछे। कुछ रिप्लाई तो नहीं किया, बस वो इतना ही बोला कि तब तो ये प्लान बेकार है, क्योंकि इससे बेहतर तो ये है कि पाँच लाख रुपया जो आपका परिवार वाला को मिल रहा था, उसका कहना था कि पाँच लाख रुपया जो अपना आपका परिवार वाला को मिल रहा था और उससे वो कम से कम बीस महीना आराम से जी खा रहा था। तो आप क्या चाहते हैं? हमको वो बोला कि आप क्या चाहते हैं कि किसी का डेथ हो, जो अर्निंग फैमिली मेम्बर उसका डेथ हो, उसका अगला ही दिन से आदमी भीख मांगने निकल जाए। हमको अभी उसका बात थोड़ा सा ठीक लगा कि कम से कम पाँच लाख रुपया तो उसका घर वाला को मिलेगा, जिससे कुछ हद तक वो सस्टेन कर सकता है, कुछ दिनों तक ही सही लेकिन सस्टेन कर सकता है।
तो हमको ये प्लान उसके हिसाब से उतना भी ख़राब नहीं लगा, क्योंकि पाँच लाख रुपए अगर किसी भी परिवार को दे दिया जाता है तो वो कुछ दिन तक तो ज़िंदगी जी लेगा। उसके बाद अगर उसका घर में, परिवार में अगर कोई ऐसा फैमिली मेम्बर होगा जो काम करता है तो वो काम करके फिर से अर्निंग करके अपना गुजारा भत्ता चला सकता है। तो एक एक बार से तो ये थोड़ा सा ठीक लगा एज़ कंपेयर टू कुछ ना मिले उससे बेहतर है कि कुछ तो मिला। लेकिन जिस आदमी को नंबर का थोड़ा सा भी खेल पता है, नंबर को थोड़ा सा भी समझता है, जो बैठ के थोड़ा बहुत परसेंटेज का खेल, इन्फ्लेशन क्या होता है, बैंक रेट क्या होता है, ये सबको थोड़ा बहुत भी जानता है, उसके लिए ये ख़राब होगा। क्यों वो हम थोड़ा देर में बात करेंगे, लेकिन ये दो तरीके का आदमी के लिए सबसे बेहतर होगा। सबसे पहला तो हम वो बताएँ कि कुछ नहीं से बेहतर कम से कम घर वाला को पाँच लाख रुपए मिल जाए, और दूसरा बहुत सारा ऐसा परिवार है जो दस हज़ार रुपये महीना कमाए चाहे एक लाख रुपये महीना कमाए, उसके पास पच्चीस सौ रुपये तक नहीं होता है अपना सेविंग के लिए। आप चेक भी कर लीजिएगा कि वो भले दस हज़ार कमाए चाहे एक लाख, तो ऐसा परिवार जो पैसा सेव तक नहीं कर पा रहा है उन सब के लिए ये काफ़ी बेहतर है। और हम ये नहीं बोल रहे हैं कि आप एकदम इसको रेप्लिकेट कर दीजिए, ऐसे ही कीजिए, लेकिन हम ये भी बोले थे कि वैसा आदमी जिसको नंबर का खेल थोड़ा सा भी पता है वो कभी भी इस प्लान सबको उतना ज़्यादा तवज्जो नहीं देगा। क्यों? आप खुद सोचिए। एक वेबसाइट है S I P calculator dot com. S I P calculator dot com खोल लिए तो उसमें टाइप कीजिए चौबीस सौ रुपया पर मंथ, फिर टाइप कीजिए जैसे आप हमको बताएँ इक्कीस साल, और जहाँ परसेंटेज दिया हुआ है वहाँ पे पाँच रखिए, कैलकुलेट कीजिए कितना रुपया हो रहा है। एग्जैक्ट लगभग ग्यारह लाख रुपया के आसपास हो रहा है। तो अब तब वो आदमी हमको बोला कि ग्यारह लाख रुपया तो आपको मिल रहा है, प्लस पाँच लाख रुपया मिल रहा है, मतलब टोटल सोलह लाख मिल रहा है। पहला कंडीशन से पता चला कि पाँच परसेंट इंटरेस्ट हमको मिल रहा है। किसी भी आदमी को ये लग सकता है कि अगर हम ये पैसा को बैंक में रखते हैं तो कितना परसेंट मिलता है आपके हिसाब से? पाँच परसेंट, छः परसेंट, उससे ज़्यादा तो मिलता नहीं, क्योंकि बैंक एफडी में भी लगभग उसी के आसपास रिटर्न मिलता है। तो ये तो बेहतर है ना कि पाँच परसेंट रिटर्न मिल गया प्लस पाँच लाख तक का इंश्योरेंस इन फ्यूचर कभी भी डेथ होगा तो मिलेगा। एक बार से जो नॉर्मल आदमी है उसके लिए काफ़ी ये बेहतर है। साथ में हमको जो मेरा इंश्योरेंस एजेंट हमको बेचने जो आया था वो बोला कि पाँच लाख रुपया जो एडिशनल मिलेगा, ग्यारह प्लस पाँच, सोलह लाख रुपया आपको ये अज्यूम करके चलना चाहिए कि सोलह लाख मिलेगा। तो हम उसको बोले कि ठीक है, ये जो परसेंटेज वाला बॉक्स है उसमें आप आठ कर दीजिए। जब वो आठ की आर कैलकुलेट किया तो पता चला कि लगभग सोलह लाख के आसपास टोटल कॉर्पस आ रहा है। मतलब पाँच परसेंट से लेकर आठ परसेंट के बीच का जो रिटर्न है वो मिलेगा आपको या जिस भी आदमी, जो भी आदमी ये इंश्योरेंस कर रहा है उसको। और हम क्यों बोल रहे हैं पाँच से आठ परसेंट वो भी समझ लीजिए, क्योंकि इक्कीस साल ख़त्म होने के जस्ट बाद ग्यारह लाख रुपया मिलेगा और पाँच लाख रुपया अगर उसी दिन मिल जाता है तो वो आठ परसेंट हो जाएगा। लेकिन अगर वो स्ट्रेच करके मान लेते हैं उस आदमी का डेथ दस साल, पंद्रह साल, बीस साल बाद भी होगा तो उसमें उसको पाँच लाख ही मिलेगा।
तो पाँच लाख का वैल्यू आने वाला दस साल, पंद्रह साल, बीस साल में घट जाएगा। इसीलिए हम बोले कि पाँच परसेंट से लेकर आठ परसेंट का बीच का ही रिटर्न मिलेगा उस आदमी को। एक बार से जो आदमी जिसको पता नहीं है नंबर का खेल, वो सोचेगा कि चलो ठीक है, लगभग छः परसेंट एवरेज मान के चले, छः साढ़े छः परसेंट के आसपास रिटर्न मिल रहा है, काफ़ी बेहतर है। बैंक में रखते तो भी उतना ही मिलता, साथ में हमको insurance भी दे रहा है, घर वाला भी लगभग कुछ हद तक सिक्योर्ड रहेगा, साथ में पैसा ऑटोमेटिक कट जा रहा है क्योंकि आदमी के पास इतना कैपेसिटी ही नहीं है कि वो कंटिन्यूस खुद से पैसा जमा कर सके, तो ऑटोमेटिक कट जा रहा, तो ये काफ़ी बेहतर प्लान हो सकता है कुछ लोगों के लिए। लेकिन कुछ रील्स देखिएगा तो हम उसमें पहले बताए थे कि देश का इन्फ्लेशन रेट छः परसेंट या थोड़ा सा उससे ज़्यादा है। कैसे वो एक रील्स देखिएगा तो उसमें पता चल जाएगा, अगर नहीं तो हम एक शॉर्ट में बता देते हैं कि आज से चौबीस साल पहले हम खाते थे एक रुपये का चार फुचका। चौबीस साल पहले का हम बात कर रहे हैं, अभी मेरा एज हो रहा है लगभग उनतीस तीस साल, तो आज से चौबीस साल पहले मतलब लगभग पाँच छः साल का जब हम थे तब हम फुचका खाते थे एक रुपये का चार। और सरकार का कहना है कि इन्फ्लेशन है फोर प्लस माइनस टू, मतलब इन्फ्लेशन छः पर दो परसेंट से लेके छः परसेंट तक का बीच का है। तो हम अज्यूम किए कि चलो इन्फ्लेशन है छः परसेंट, तो अगर छः परसेंट के हिसाब से कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला लगाइए और छः परसेंट के हिसाब से निकालिएगा तो आपको बारह साल में कोई भी सामान का दाम डबल हो जाना चाहिए। मतलब अगर हम चौबीस साल पहले एक रुपये का चार फुचका खाते थे तो फास्ट फॉरवर्ड किए बारह साल, तो जब बारह साल आगे आए तो हमको दो रुपये का चार फुचका मिलना चाहिए क्योंकि दाम बढ़ गया। फिर और फास्ट फॉरवर्ड किए बारह साल तो चार रुपये का चार फुचका मिलना चाहिए था अभी, लेकिन मिलता कितना है अभी? पाँच का तीन, एक रुपया ज़्यादा लग रहा है लेकिन एक फुचका कम मिल रहा है। और हम फुचका का एग्जाम्पल इसलिए लिए हैं क्योंकि फुचका में वो सब चीज़ यूज होता है जो हम लोग का घर में यूज होता है, तेल, मसाला, आलू, जितना हम लोग घर में यूज करते हैं उसके हिसाब से हम उसको एग्जाम्पल लिए जो बेहतर था मेरे हिसाब से। तो क्लियरली आपको पता चल रहा है कि इन्फ्लेशन छः परसेंट से कहीं ना कहीं थोड़ा सा ज़्यादा है। अब छः परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा है और मान लेते हैं एल आई सी में जो पैसा रखे या कोई भी कंपनी में जहां हम पैसा रखे वहां आपको रिटर्न कितना मिल रहा है, लगभग छः परसेंट के आसपास। तो आपका पैसा घूम फिर के आपको ही दे दे रहा है, कोई चेंज नहीं। अब आप बोल सकते हैं कि हम तो जमा किए थे लगभग छः लाख सात लाख, हमको वो दे रहा है पंद्रह सोलह लाख। तो ये देखने से लग सकता है कि हाँ ठीक है, हम छः सात लाख जमा किए, हमको टोटल मिला पंद्रह सोलह लाख। लेकिन मान लेते हैं कि हम कोई सामान आज खरीदने गए, सौ रुपये का हमको मिला, ठीक अगला साल हम वही सामान खरीदने जाएंगे तो उसके लिए हमको एक सौ छः रुपये पे करना पड़ेगा, प्रोवाइडेड कि इन्फ्लेशन होगा छः परसेंट। मतलब भले हमको दिख रहा है कि मेरे पास एक सौ छः रुपया है, लेकिन हम उससे उतना ही सामान खरीद सकते हैं जितना हम एक साल पहले सौ का खरीद सकते थे। तो वो सोचने लगा कि फिर तो हम जो पैसा रखे वो पैसा ही हमको बस टोटल कुल मिलाकर रिटर्न कर दे रहा है। तो ये सही भी है, ये होता भी है। अब वो हमसे क्वेश्चन पूछने लगा कि हम पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस करा रहे हैं तो उसमें घर वाला ठीक ठाक बीस महीना से ज़्यादा ज़िंदा रह नहीं पा रहा है। छः परसेंट इन्फ्लेशन है तो जो पैसा हम जमा कर रहे हैं कुल मिला के हमको मेरा ही पैसा वापस कर दे रहा है। हम चौबीस सौ रुपये से ज़्यादा का प्रीमियम भी पे नहीं कर सकते, तो हम क्या करें? वही अब हमसे क्वेश्चन पूछने लगा। सो, इसका आप अगर देखें तो प्रैक्टिकली थोड़ा सा अलग सॉल्यूशन है और थ्योरेटिकली देखें तो थोड़ा सा अलग सॉल्यूशन है। थ्योरेटिकली तो हम ये बता देंगे कि इस तरीके से ये काम करता है, लेकिन प्रैक्टिकली जब आप इसको करने जाइएगा तो आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। अब ये थ्योरेटिकली और प्रैक्टिकली हम क्या बोल रहे हैं, थोड़ा सा टाइम लगाइए, थोड़ा सा टाइम दीजिए, हम समझा देते हैं। एक चीज़ जो हम पहले आपको ये बता देना चाहते हैं कि हम ये कोई किसी इंश्योरेंस कंपनी का या किसी का बुराई नहीं कर रहे, ना ही मेरा ये मोटो है कि आप जो हम बोल दिए वो पत्थर का लकीर हो गया, एकदम आप उसी के बेसिस पे वही काम करते जाइए। मेरा बेसिक कहने का बस यही मतलब है, ये वीडियो बनाने का यही मतलब है कि आप सही क्वेश्चन अपने इंश्योरेंस एजेंट से या फाइनेंशियल एडवाइज़र से पूछे, बस। ऐसा नहीं कि जो हम आगे बोल देंगे बस आप उसी को फॉलो करके, क्योंकि अगर आप ऐसा कीजिएगा तो शायद आप फंस सकते हैं। सो, चलिए बात करते हैं कि क्या ऑप्शन अवेलेबल है। तो सबसे पहले हम उसको बोले कि एक एलआईसी का ही प्लान है जीवन अमर। शायद आपको पता नहीं होगा और कोई इंश्योरेंस एजेंट बताएगा भी नहीं, क्योंकि आप जैसे चौबीस सौ रुपये महीना जमा करते हैं तो एक साल में कितना जमा होता है, लगभग अट्ठाईस हज़ार रुपये। चलिए अप्रॉक्सीमेटली मान लेते हैं कि तीस हज़ार रुपये जमा हुआ, उसमें तीस हज़ार में लगभग बीस से पच्चीस परसेंट, चलिए मान लेते हैं कि पच्चीस परसेंट के आसपास उसको कमीशन गया, तो कितना रुपये कमीशन होगा, लगभग साढ़े सात हज़ार रुपये। अब मान लेते हैं कि जीवन अमर एक प्लान है, उसमें लगभग प्रीमियम होता है एक हज़ार रुपये का प्रीमियम पे करना है, एक साल तक पे कीजिएगा तो लगभग होगा बारह हज़ार। तो बारह हज़ार का अगर पच्चीस परसेंट भी ले लिया जाए तो कितना पैसा उस इंश्योरेंस एजेंट को कमाई होगा, लगभग तीन हज़ार। कहाँ एक में कमाई हो रहा था लगभग साढ़े सात हज़ार और एक में कमाई होगा मात्र तीन हज़ार रुपया। तो कोई भी आदमी कौन सा प्लान आपको बेचना चाहेगा, आप खुद सोचिए। तीन हज़ार जिसमें उसको तीन हज़ार का कमाई हो रहा है या जिसमें साढ़े सात हज़ार का कमाई हो रहा है। इसीलिए कोई भी इंश्योरेंस एजेंट कभी भी आपको जीवन अमर प्लान के बारे में नहीं बताता है। एग्जाम्पल के लिए हम बोल रहे हैं कि लगभग आप एक हज़ार रुपये उसमें जमा कीजिएगा मंथली, तो उसमें अगर आप, आपको कुछ हो जाता है तो आपका परिवार वाला को लगभग एट मैक्स फिफ्टी लाख रुपया तक का sum assured मिलेगा। फिर वो हमको बोलने लगा कि ये तो term insurance है, तो term insurance है तो हम जो एक हज़ार रुपये महीना कटवा रहे हैं वो हमको वापस नहीं मिलने वाला, मतलब बारह हज़ार रुपया जो हम एक साल का कटवाएं वो पैसा ख़त्म। तो हम बोले कि इसमें दिक्कत क्या क्या बात है, एक हज़ार रुपये का महीना हम खर्च नहीं कर सकते ताकि मेरा परिवार वाला इंश्योर्ड रहे। कुछ हद तक सोचा कि हाँ ये बात तो ठीक है, लेकिन फिर भी बारह हज़ार रुपया तो चल ही जा रहा है, कुछ नहीं मिल रहा उसके बदले में। अगर जो term insurance होता है मोस्टली चालीस साल तक का होता है, तो चालीस साल तक हम पैसा पे करते रहे एक एक हज़ार महीना, जो मेरा हमको कुछ नहीं मिलेगा, ख़त्म, जीरो।
तो एक बार से किसी को भी बोलेंगे कि आप एक हज़ार रुपया जमा कीजिए और चालीस साल तक आप पैसा जमा कीजिएगा और आपको उसके बदले कुछ मिलेगा भी नहीं, तो कोई आदमी नहीं करेगा। उसका यही बोलना था। हम बोले ये बात भी सही है, हर इंसान चाहता है कि हम अगर कुछ पैसा जमा करें तो इन रिटर्न कुछ मिले, कुछ भी मिले, भले यहाँ insurance दे रहा है पचास लाख रुपए तक का, लेकिन अगर आदमी को कुछ होता है तब ना मिलेगा, कुछ नहीं हुआ तो वो पैसा चालीस साल का हो गया बर्बाद। तो एक बार से वो खुश होने लगा कि चलो हम इसको भी फंसा दिए। तो हम उसको बोले कि इससे पहले वाला जो आपका क्वेश्चन था जिसमें चौबीस सौ रुपये प्रीमियम पे करना था, सेम प्रीमियम को अगर हम तोड़ दे थोड़ा सा, कैसे, चौबीस सौ में से एक हज़ार रुपये को हम निकाले और term insurance करा दिए। Term insurance जब हम करा दिए तो पचास लाख रुपए का मेरा घर वाला इंश्योर्ड हो गया कि अगर आपको कुछ होता है तो आपका परिवार वाला को पचास लाख रुपया मिलेगा। हम उसको बोले कि एक हज़ार रुपया चला गया term insurance कराने में, बाकी बचा चौदह सौ रुपया कि आप उसको S I P calculator mobile में खोले हुए उसमें टाइप कीजिए चौदह सौ, ईयर टाइप कीजिए ट्वेंटी वन और परसेंटेज टाइप कीजिए बारह। अब बारह कैसे मिलेगा वो थोड़ा देर में बात करेंगे, बस अभी मान के चलिए ठीक है बारह कम से कम मिल जाएगा। कैलकुलेट, आपको क्लियर दिखेगा कि सोलह लाख रुपए आपको मिल रहा है। और हम यहाँ सोलह लाख इस तरीके का कैलकुलेशन हम जानबूझ के किए हैं कि आपको पिछला केस में भी चौबीस सौ जमा कर रहे थे, उसमें भी सोलह लाख के आसपास मैक्सिमम मिल रहा था insurance का पैसा मिला के, और इस केस में भी बारह परसेंट जब आपको मिल रहा है तो सोलह लाख रुपए उस चौदह सौ को लगा के मिल रहा है। अब ये बारह परसेंट कैसे मिलेगा? हमको ये भरोसा है कि मेरा देश लगभग छः परसेंट से ग्रो करेगा, क्योंकि इंडिया का जो एवरेज एज है वो ट्वेंटी सेवन ईयर्स है, मतलब यंग पॉपुलेशन है इंडिया में। तो हम लोग काम करके कम से कम छः परसेंट से तो देश को ग्रो करा देंगे। साथ ही में हम आपको बताए थे कि जो देश का इन्फ्लेशन रेट है वो लगभग छः परसेंट से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो दोनों को जोड़ दीजिए, कितना हुआ, छः प्लस छः बारह। देश ग्रो करेगा बारह परसेंट से, और जब देश ग्रो करेगा बारह परसेंट से तो सेंसेक्स ग्रो करेगा कम से कम बारह परसेंट से तो ग्रो करेगा ही। तो अपना पैसा को उठा के अगर सेंसेक्स में भी डाल दिया जाए, क्योंकि पिछला चालीस साल का अगर रिटर्न का बात करें सेंसेक्स का, केवल सेंसेक्स का, तो उसका रिटर्न रहा है लगभग सोलह से सत्रह परसेंट। परिवार हो गया पचास लाख तक का इंश्योर्ड, साथ में आपको सोलह लाख रुपए इक्कीस साल में मिल रहा था, वो भी आपको मिल जाएगा। मोस्टली एल क्यों करता है आदमी, ज़्यादातर का अगर देखिएगा तो एल करने का सबसे बड़ा रीजन होता है टैक्स का पैसा को बचाना, वो टैक्स पे नहीं करना चाहता है। तो अब, अब आप बोल सकते हैं कि इसमें तो मेरा टैक्स का पैसा नहीं बचेगा, तो हम उसको बोले कि ये जीवन अमर प्लान जो है वो एल का ही है। अगर आप एक एक हज़ार रुपये महीना कटवा रहे हैं तो कितना हुआ, बारह हज़ार रुपये। बारह हज़ार रुपये पे आपका कोई टैक्स नहीं लगेगा, और बचा कितना, लगभग सोलह हज़ार रुपये। तो सोलह हज़ार रुपये को आप किसी ऐसे ई एल एस एस फंड में रखिए जिसका रिटर्न कम से कम लगभग बारह परसेंट हो और जिसका फंड मैनेजर बढ़िया हो। इसमें भी अगर आप पैसा रखते हैं तो एटीसी के तहत टैक्स नहीं लगेगा। वो थोड़ा सा खुश हुआ कि चलो कुछ सीखने को मिला। लेकिन ये थ्योरेटिकली बोलना अच्छा लगता है कि हाँ इतना मिलेगा, लेकिन अगर आप प्रैक्टिकली करने जाइएगा तो किसी भी Mutual Fund को खरीदने का अगर आप ट्राई भी कीजिएगा तो आपको ऐसे लगेगा कि अगर आप किसी को पूछिएगा कि Mutual Fund कैसा है तो वो बोलेगा Mutual Fund सही है, बहुत पैसा बन जाता है। लेकिन प्रैक्टिकली जब भी आप Mutual Fund खरीदने जाइएगा या फिर आप ए एम एफ आई एक वेबसाइट है, उसमें पिछला दस साल का आप रिकॉर्ड को चेक कीजिए बहुत कंपनी का, तो आपको पता चलेगा कि बहुत कंपनी पाँच परसेंट तक Mutual Fund में रिटर्न नहीं दे पा रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा तो मेहनत करना पड़ेगा Mutual Fund खरीदने में। इसलिए हम बोले थे कि थ्योरेटिकली थोड़ा सा अलग है, प्रैक्टिकली थोड़ा सा अलग है। बहुत आदमी होगा जो जो बारह परसेंट क्या दो परसेंट तक Mutual Fund से रिटर्न नहीं कमा पाएगा, और बहुत होगा जो बीस परसेंट तक कमा सकता है। तो थ्योरेटिकली हाँ ये बेहतर प्लान है, लेकिन प्रैक्टिकली ये कैसे पॉसिबल होगा ये आप पे डिपेंड करेगा कि आप कितना मेहनत करते हैं। और बहुत सारा ऐसा आदमी भी होता है जो हम यहाँ कैलकुलेशन किए थे अट्ठाईस सौ रुपये पर मंथ करके, बहुत सारा ऐसा आदमी हो जो लाख डेढ़ लाख रुपए तक का पैसा को एल आई सी में डाल देता है ताकि टैक्स बचे, साथ में उसका जो पैसा उसमें पाँच परसेंट छः परसेंट तक ही रिटर्न मिलता है। अगर उस पैसे को वो सही तरीके से एनालाइज करके इन्वेस्ट करे तो वो इतना पैसा बना लेगा कि उसका आने वाला कुछ पीढ़ी तक तो ढंग से अगर काम नहीं भी करे तो चल जाएगा। दो ये कह पाना मुश्किल है कि आने वाला पीढ़ी क्या करेगा, लेकिन कम से कम उसका फ्यूचर तो सिक्योर्ड हो जाएगा, बुढ़ापा सिक्योर्ड हो जाएगा। और हम आखिर में फिर से ये बोलेंगे कि हम ये बोल दिए कि ऐसे ऐसे होता है तो इसका मतलब ही नहीं है कि आप डायरेक्टली जाएं और जो भी अपना insurance जो आप खरीदे हुए तो उसको बेच के डायरेक्ट इसमें स्विच कर जाएं कि हम चलो जीवन अमर प्लान में एक एक हज़ार कटवा रहे हैं, बाकी सारा पैसा को हम ई एल एस एस फंड में या सेंसेक्स में खरीद के आराम से बैठ गए। पैसा कभी भी वैसा नहीं बनता है जब तक कि आप उसके पीछे मेहनत नहीं कीजिएगा। किसी को भी ब्लाइंडली फॉलो करना आपको डिस्ट्रॉय कर सकता है, इसीलिए क्वेश्चन सही पूछिए, मेहनत कीजिए, पैसा बनेगा। अगर कुछ सीखने को मिला तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।